हेलो एवरीवन, आज मैं suji का बिल्कुल ही कुरकुरा सा नाश्ता लेकर आई हूँ, जिसे आप स्टोर करके महीनों भर रख सकते हैं और बच्चे भी खा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत ही टेस्टी सा बनकर तैयार होता है, बनाने में बहुत ही आसान है और आप थोड़े से suji में, मात्र एक कप suji में आप पूरे महीने भर का तैयार करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि दो कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पानी ले लिया है। दो कप से थोड़ा सा मैंने पानी ले लिया है और अब इसे आग पर चढ़ाएंगे, गैस के ऊपर रखेंगे। यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाला है और पानी जब बॉयल होने लग जाए तो यहाँ पे मैं suji में बना रही हूँ। तो दो कप मैंने suji लिया है, दो कप से थोड़ा कम suji मैं डालूँगी। तो ये रहा एक कप। तो पानी में नमक और एक चम्मच तेल डाल दीजिएगा, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच तेल। और जब पानी हल्का हल्का बॉयल होने लग जाए तो यहाँ पे करीब करीब दो कप से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे suji डाल दिया है और इसे लगातार इस तरह से चलाते रहिएगा। और इस तरह से हमारा suji थोड़ा सा और बच गया है, मैंने बचा लिया है। आपको इस तरह से ध्यान देना है कि suji और पानी का मात्रा कितना होना चाहिए। जैसे आप एक हलवा बनाते हैं ना, तो गाढ़ा हलवा थिक जैसा आपको बनाना है। देखिए इस तरह से इसे चलाते चलाते ना बिल्कुल गाढ़ा सा कर देना है, टाइट सा कर देना है, क्योंकि अगर कम दीजिएगा तो फिर पतला बन जाएगा, ज़्यादा अगर डालेंगे तो फिर बहुत ही टाइट बन जाएगा। इसीलिए थोड़ा-थोड़ा suji देते हुए इस तरह से आपको बैटर तैयार कर लेना है, आटा जैसा। इतना suji मैंने बचा भी लिया है। तो कहने का मतलब कि दो कप suji में दो कप पानी आपको लगेगा, ठीक है। दो कप से थोड़ा सा पानी आपको अधिक लगेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म किया है और कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल दिया है। घी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए, मेल्ट हो जाए, तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मखाना डाल दिया है। मखाना को काफ़ी धीमे धीमे आंच पे ना आपको फ्राई करना है और इस तरह से मखाने का ये बीज होता है, ऊपर का कवर होता है, वो हटा दीजिएगा, वरना अगर आपके बच्चे खाते हैं तो तीत के पास जब आता है तो काफ़ी हार्ड सा होता है, बच्चे को पसंद नहीं आता है, नुकसान दे सकता है दांतों के लिए। तो यहाँ पे धीमे धीमे आंच पे इसे काफ़ी बढ़िया से भून लेना है और इस तरह से आपको चेक करना है। देखिए मैंने चेक किया है तो ये काफ़ी अभी सॉफ्ट है, ये अभी तक फ्राई नहीं हुआ है। और इसी तरह से भून लेंगे और थोड़ी देर बाद जब मैंने इसे दोबारा से चेक किया तो काफ़ी बढ़िया से ये हो चुका था। तो चलिए इसे अब निकाल लेंगे। तो काफ़ी बढ़िया से खास्ता क्रिस्पी हमारा मखाना फ्राई हो चुका है। और अब इसी कढ़ाई को फिर से दोबारा से गरम करेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। और थोड़ा सा घी जब अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, तो यहाँ पे मैंने रोगन बादाम डाल दिया है और थोड़ा सा इसे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे काजू डाल देंगे और इसे भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। और अब मूंगफली डालेंगे, जिसे चिनिया बादाम पीनट कहते हैं, और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। किशमिश अभी नहीं डालना है, क्योंकि किशमिश काफ़ी सॉफ्ट होता है तो इसे लास्ट में डालेंगे। कभी अभी ये सब फ्राई कर लेंगे, जितने भी हार्ड वाले हैं ना ड्राई फ्रूट, सबको पहले फ्राई कर लेंगे। ड्राई फ्रूट का मात्रा आप अपने अनुसार डालिएगा, आप कितना ड्राई फ्रूट कितना अधिक डालना पसंद करते हैं तो वो अपने अनुसार डाल लीजिएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि आधा कटोरी डालना है, एक कटोरी डालना है, आपको जितना पसंद है उतना डालिएगा। लास्ट में थोड़ा सा मैंने किशमिश डाल दिया और इसे भी फ्राई कर दिया। और सबसे लास्ट में आंच को मैंने धीमा कर रखा है और यहाँ पे मैंने डाल दिया है करी पत्ता। तो करी पत्ता भी आप अपने अनुसार डालिएगा। मैंने एक मुट्ठी डाला है करी पत्ता और इसे भी फ्राई कर लेंगे। करी पत्ता को आप तेल में तल कर भी डाल सकते हैं। इसकी अरोमा काफ़ी अच्छी आ रही थी, मुझे बहुत अच्छा लगा। करी पत्ता जब डालें तो इस तरह से आपको फ्राई कर लेना है। करी पत्ता मैंने ड्राई वाला डाला है, सुखा कर मैं रख लेती हूँ। अगर आपके पास हरा है मतलब ताज़ा है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो सभी ड्राई फ्रूट्स को मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। काफ़ी ये क्रिस्पी है, देखिए करी पत्ता भी ये टूट रहा है। और अब मखाना भी मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ, देखिए इस तरह से आपको कर लेना है। तो चलिए हमारा ड्राई फ्रूट फ्राई हो चुका है। तो अब जो suji का डो हमने तैयार किया था वो भी ठंडा हो गया है। इसे मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया था, तो ये ठंडा अच्छी तरह से हो चुका है। तो अब इसे बड़े बर्तन में निकालेंगे और बड़े बर्तन में निकालने के बाद इसे गूंद लेना है। यहाँ पे मैंने उबला हुआ तीन आलू लिया है। आलू मीडियम साइज़ का है और मैंने उबाल कर इसका छिलका निकाल लिया है। तो आलू डालने से क्या होता है कि ऐसे तो आप सिर्फ suji में भी बना सकते हैं, लेकिन सिर्फ suji में अगर आप बनाते हैं तो काफ़ी वो हार्ड जैसा बनता है। बस बड़े लोग तो खा सकते हैं, पर बच्चे खा नहीं पाते हैं, क्योंकि नया नया दांत उनका ना जमना रहता है तो हार्ड हो जाता है, तो वो खा नहीं पाते हैं। तो अगर आप इसमें दो तीन आलू डाल देते हैं तो वो हल्का सा क्रिस्पी रहता है, ज़्यादा टाइट नहीं होता है, हल्का क्रिस्पी रहता है, तो बच्चे बड़े ही आसानी से खा लेते हैं और नुकसान भी नहीं पहुंचाती है उनके मसूरों को। तो इस तरह से बहुत ही बारीक ग्रेटर में आपको कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करके ही डालिएगा ताकि इसकी जो गुठली हो वो हट जाए।
जो आलू का है। और इस तरह से आपको हल्का हल्का सा हाथों में तेल लगाते हुए आपको बहुत ही अच्छे से डो तैयार कर लेना है। सॉफ्ट सा डो तैयार कीजिएगा, हार्ड मत तैयार कीजिएगा। अगर आपको लग रहा है कि हल्का टाइट हो गया है हमारा डो, तो हल्का हल्का गुनगुना पानी आप लेते हुए इस तरह से आप गूंद सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि बिल्कुल लूज है तो आप दोबारा से कढ़ाई में या पैन में सूजी डालकर अलग से मिक्स करके इसमें मिला दीजिएगा। डो हमारा काफ़ी बढ़िया से तैयार हो चुका है। तो अब इसे अलग-अलग मैं रख रही हूँ। और अब मैं सांचा ले रही हूँ और इसी सांचा में कई प्रकार का रहता है। इसमें आप कौन सा सांचा में बनाना चाहते हैं, मोटा पतला, तो मैं बिल्कुल ही बारीक पतला वाला ले रही हूँ सांचा। और इसमें मैं थोड़ा तेल लगा रही हूँ ताकि हमारा अच्छे से निकल जाए। और जब भी डालिएगा थोड़ा थोड़ा तेल लगा लीजिएगा, अंदर भी मैं तेल लगा देती हूँ ताकि स्मूथली ये निकल जाए। तो इस तरह से आपको अंदर डाल देना है। और अब डो को लेना है और डो को अंदर डाल देना है। और बाहर से इस तरह से कपड़े से वाइप कर लीजिएगा, पोंछ लीजिएगा, क्योंकि हल्का हल्का तेल तेल जैसा हो जाता है तो तेल में जाने के बाद दिक्कत करेगा, ये फिसल कर गिर भी सकता है। और देखिए इस तरह से पहले तेल में डालकर चेक करेंगे। इसे रिफाइंड ऑयल या फिर डालडा में आप तलिएगा या फिर घी में तलिएगा, सरसों तेल में मत तलिएगा वरना सॉफ्ट हो जाएगा और टेस्ट भी अच्छा नहीं आ पाएगा। काफ़ी तेल को अच्छी तरह से गर्म करना है, उसके बाद इस तरह से आपको डाल देना है। सांचे की सहायता से सभी सेवइयों को बना लेना है और इस तरह से पलटते हुए आपको फ्राई कर लेना है। जब लाल सा दिखने लगे तो आप निकाल लीजिएगा। हल्का सा ये खरखराहट की आवाज़ आने लग जाती है तो समझ जाइएगा कि ये निकालने के लिए तैयार है।
इसी तरह से सभी सेवइयों को बना लेना है और ध्यान दीजिएगा, इसे दो से तीन बार पलटिएगा, लेकिन थोड़ी देर बाद पलटिएगा। और कहीं भी आप चूक मत होइएगा, कहीं जाइएगा नहीं, वरना ये काफ़ी जल्दी ये जल भी जाता है तो ध्यान देते रहिएगा। तो इस तरह से मैंने suji की सेवइयों को तो बना लिया है और देखिए कितना क्रिस्पी सा ये बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही पतला बारीक ये बनकर तैयार है। तो चलिए इतना suji का मैंने बना लिया है और इतना डो अभी भी बाकी है। मुझे काफ़ी देर हो रही थी, मुझे जाना था अपने बच्चे को लाने के लिए स्कूल से, तो मैंने इसे छोड़ दिया था बनाना। बाद में जब मैं स्कूल से लेकर आई बच्चे को, तब मैं फिर बनाई थी दोबारा से। तो इस तरह से आपको एक बड़ा सा बर्तन लेना है और suji की सेवइयों को रख देना है और भुना हुआ ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे और हाथों की सहायता से इस तरह से तोड़ते जाएँगे और इसकी आप आवाज़ें सुन सकते हैं कितना ये क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। अब इसमें आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, दो चुटकी काला नमक, क्योंकि काला नमक चाट मसाला में भी डाला हुआ रहता है तो नमक कम ही डालेंगे, काला नमक। और एक चम्मच मिश्री का पाउडर मैंने डाला है, आप चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे काफ़ी चटपटा सा स्वाद आता है, खट्टा मीठा सा टेस्ट आता है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। इस तरह से आपको मिला देना है। मैंने एक और भी रेसिपी शेयर किया है namkin का, नवरत्न mixture का, आप हमारे वीडियोज़ में जाकर देख सकते हैं, काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होता है। और मिक्स करने के बाद आप इस तरह से डब्बों में रख कर महीने भर खा सकते हैं। वैसे महीने भर ये चल नहीं पाता है क्योंकि ये इतना टेस्टी बनकर तैयार होता है कि आप कुछ ही दिन में इसे ख़त्म कर देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया सा हमारा मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया हमारा घर का namkin बनकर तैयार है। तो मेरी वीडियो पसंद है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thank you so much.